वंदे मातरम, मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं Class 12 के जो स्टूडेंट्स हैं, मेरे दोस्तों, मैं लेके आया हूं आपके लिए कुछ खास chapter number 1 Indian economic development का, जिसका नाम है on the eve of independence. Lecture number 6 में हम लोग बात करने वाले हैं कि ब्रिटिशर्स के ड्यूरेशन के टाइम में, कॉलोनियल रूल के टाइम में industrial sector कैसा था, किस तरीके से काम कर रहा था, क्या ये बहुत अच्छा था, क्योंकि ये सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट है हमारे, तो हमारे लिए भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर सिर्फ एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट रहेंगे तो एग्रीकल्चर का जो रॉ मटेरियल है वो कहाँ कंज्यूम होगा, तो वो कंज्यूम होगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। बट ये मैन्युफैक्चरिंग और industrial sector किस तरीके से काम कर रही थी ड्यूरिंग द कॉलोनियल एरा, ये हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो उन लोगों ने यहाँ पे हमारे यहाँ पे कोई भी industrial sector में बेनिफिट नहीं करवाया, ना कोई यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट करवाई। चलिए हम लोग समझने की कोशिश करें industrial sector में। No sound industrial base in India, मतलब बहुत अच्छा कुछ नहीं किया। हाँ, कुछ कैपिटल गुड्स हम लोगों को दिए थे जिससे हम लोग स्पेयर पार्ट्स को बना ले, बट फिनिश गुड्स ना बना सके। हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री डिक्लाइंड, और हमारे यहाँ की जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी, क्योंकि पता था इंडिया के जो भी लोग हैं, इंडिया के जो भी सिटीजन हैं, उनके हाथ में कलाकारी बहुत अच्छी है, वो कोई भी कम्युनिटी के उनको काम बहुत अच्छा सा आता था। ओके, तो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को क्या करा गया यहाँ पे, डिक्लाइन कर दिया गया। Britishers have two fold approach, उनकी दो फोल्ड अप्रोच थी, मतलब दो तरीके से उन लोगों ने यहां काम किया। पहला, India become exporter of the raw material. पहला, इंडिया के पास क्योंकि अच्छा रॉ मटेरियल जैसे कॉटन, जैसे सिल्क, यहां पे हम लोग बात करें इंडिगो की, और हम लोग बात करें यहां पे जूट की, ये फाइन क्वालिटी इंडिया में अवेलेबल थी, तो हमें बना दिया यहां पे एक एक्सपोर्टर। और दूसरा उनका जो सिस्टम था वो था sprawling market of finish product to get advantage to Britain. और इन लोगों ने क्या करा कि पूरे गुड्स को लेके चले गए रॉ मटेरियल के फॉर्म में ब्रिटेन, वहां पे इसको इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में पूरा का पूरा डिस्पोज किया, फिनिश प्रोडक्ट बनाया, और वो फिनिश प्रोडक्ट कहां पे डंपिंग करवाने का काम करा, India. Handicraft decline and unemployment increase, इसका इफेक्ट क्या पड़ा हमारे यहाँ, ये जो दो इनके सोच थी उसका इफेक्ट हमारे यहाँ पड़ा कि हमारी जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी वो 100% डिक्लाइंड हो गई यहाँ पे। और उसका असर जो पड़ा वो ये था कि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा क्रिएट हो गया। India treated as consumer market, import of cheap manufactured goods from Britain increase. धीरे धीरे करके वो चीप मतलब बहुत ही खराब क्वालिटी के जो गुड्स थे वो इंडिया में लाके डंप कर रहे थे, और बाकी फाइन क्वालिटी जो था वो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में बेच रहे थे। तो हमें तो वैसे भी रफ क्वालिटी का प्रोडक्ट मिल रहा था और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को अच्छा प्रोडक्ट मिल रहा था, क्योंकि इंडिया से जो पैसा है वो बहुत कम मिलेगा इनको, ये चीजें यहां पे पता थे। In 1850 modern industry progress specially cotton, और 1850 में इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट होता है और यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज है उसमें सबसे पहले फोकस किया गया कॉटन में, मेनली बॉम्बे का जो प्रोविंस था, जो प्रेसिडेंसी थी, वहां पे इन लोगों ने फोकस किया। And jute textile mill and cotton textile mill dominated to India on western parts like Maharashtra and the Gujarat. तो जितना भी कॉटन सेक्टर था वो पूरा का पूरा चला गया हमारे वेस्टर्न पार्ट में, और अगर ईस्टर्न पार्ट में बात करें हम लोग बंगाल में, तो यहाँ पे जूट का प्रोडक्शन जो था वो होता था और रॉ मटेरियल इजीली अवेलेबल होने के कारण जूट की जो टेक्सटाइल थी वो अवेलेबल हो गई थी कहाँ पे भाई, बंगाल वाले एरिया में। जैसे ही हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी सेंचुरी में आते हैं, मतलब यहाँ पे 1901 से लेकर 1999 के बीच की बात हो रही है, यहाँ आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री को यहाँ पे सेटअप किया गया, जिसमें पहली इंडस्ट्री जो थी उसका नाम था टिस्को। क्या नाम था? Tata iron and steel company. यह एस्टैब्लिश होती है 1907 में। और भी बहुत सारी यहाँ पे सब्सिडरी इंडस्ट्रीज स्टार्ट होती है, जिसमें sugar industry, paper industry, cement industry came up after the second world war. Capital goods industry means industry which are in turn used for producing articles for current consumption. अब यहाँ कहा गया कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक कहानी हो गई थी यहाँ पे कि ब्रिटेन जो था पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो गया था यहाँ पे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तो बहुत ज्यादा इनकी कुछ कहानी नहीं थी, बट फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ये पूरी तरीके से इन्वॉल्व हुआ। तो इस समय हमें प्रोडक्शन का मौका मिला है और जैसे ही हमें प्रोडक्शन का मौका मिला तो इतने हैवी प्रोडक्शन हम लोगों ने किए कि जैसे ही 1918 में वर्ल्ड वॉर वन खत्म होता उसके बाद ब्रिटिशर्स या ब्रिटेन वाले दोबारा हमारे इंडस्ट्रियल बेस को नहीं छीन पाए और हम लोग यहाँ पे स्ट्रांगली बहुत ज्यादा डोमिनेट कर पाए किसमें भाई, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में यहाँ पे। तो हमें वर्ल्ड वॉर वन का फायदा तो हुआ, बट एक नुकसान हो गया कि यहाँ पे फोर्स रिक्रूटमेंट करी गई थी हमारे इंडियंस की और हमारे बहुत सारे इंडियंस की डेथ भी हो जाती है इसमें। The growth rate of the new industrial sector and its contribution is less to GDP. Growth तो हुई, बट अगर जीडीपी में कंट्रीब्यूशन की बात करें तो यह बहुत कम कंट्रीब्यूशन था यहाँ पे। Area of public sector like railways, power generation, अब यहाँ पे रेलवेज लाया गया 1850 में, 1853 से ये ऑपरेशनल हो जाता है। बॉम्बे से थाने पहले ट्रेन चलती है जो कि मोबिलाइजिंग ऑफ आर्मी के लिए रहता है या तो रॉ मटेरियल को यहाँ पे फैक्ट्रीज तक के पहुँचाने के लिए रहता है। इंडियंस के लिए रेलवेज स्टार्ट नहीं करी गई थी। पावर जनरेशन वहाँ स्टार्ट होता ताकि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो पाए और इंडस्ट्रीज कहीं ना कहीं काम कर पाए। कम्युनिकेशन स्टाफ क्या स्टार्ट किया उन लोगों ने टेलीग्राफ्स के थ्रू। सी पोर्ट इन लोगों ने बनाया ताकि एक्सपोर्ट इंपोर्ट आसानी से किया जाए और बहुत सारे अदर डिपार्टमेंट बनाए गए जहाँ से एडमिनिस्ट्रेशन करना बहुत ही आसान हो जाए। तो इस तरीके से industrial sector को उस समय बूम पे लाया गया with the help of Britishers, but India की इकोनॉमी कहीं पे भी ग्रोथ नहीं करती है उस ड्यूरेशन में भी। ऐसी और वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching all.